अब टॉपिक है स्ट्रक्चर ऑफ अटम पता तो लगया कि पिछली लेक्टर में आपको की सारी चीज़े अटम्स से बनी हुई है बट इन अटम्स को देखा है किसी ने कहां से आई रहे है यार ये अटम्स ने कैसे देख लिए हमें तो दिखनी रहे है अटम्स मैं कहता हूं है यार दिखाओ नेकर डाइज में हर एक अटम्स को इंडिविजुली देखना इस नॉट पॉसिबल ओके वी कैन नॉट सी दा इंडिविजुल एटम्स पाइं नेकर डाइज तो कुछ महां साइन्टिस्ट थे हमारी हिस्ट्री में लाइक जे जे तॉमसं रदर फोर्ड ज कि यहार ऐसे होता है त्यूरी मतलब जो साइंटिफिकली प्रूब हो चुकी है कोई बंदा उसको गलत नहीं कर सकता तो वह त्यूरी कहला तो देखिए अगर एटम दिखता है तो कैसा है उसकी स्ट्रॉक्चर मतलब माइक्रोस्कोप से कहलेजी अगर विजिबल है तो कैसा संपिक्रोस्कोप से भी स्पेक्ट्र स्कुपिघर जला है जरुआ है तुच्टर बेरी ऊके स्ट्रॉक्चर अटम इसके अंदर दो चीजे होती है प्रोटोंस एंड न्यूट्रॉंस और यह बचा है इस एरिया में यहां पर होते हैं इलेक्ट्रॉंस यह क्या है यह तीनों चीजे पार्टीकल्स है बाटिकल्स दो टृक्स जार्ज हैस एक बाजटेब नेगेटिव चार्ज शुना होगा अपने यह निगूतिव चाff May अजय को नियूट्रों जैन्यूट्र इनके पास कोई चार्ज नहीं है तो यह जो प्रोटॉन्स नियूट्रोंस है यह कैद होते हैं नुकलिस में अगर मैं आपको एक्जामपल दों आपके पास एक क्रिकट बॉल है तो यह की हब स्कूत था तो अगर वो नियूट्रों के साइज कि है तो उसक उसके इपिसको हूं मौते legitimately domain क्लाओड तो 유klious उत्खेक व तो इलेक्टरों के कुछ़ लu के साइज का हो तो लॉक्ट्रों इसे इरत इंनकर गड़ीकिर2 अगर क्रिकेट बॉल के साइस का निपलियस हो तो इलेक्टोन क्लाउड कितने रेडियस में फैला होगा फाइव किलोमेटर देन आप रिलेट कर सकते हो कि उस माइक्रोस्कोपिक लेवल पे क्या हो रहा है ठीक है अभी मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया कि दुनिया म अभी में अभी में देख अभी में दिस्कवर और रूजमेंशन मतलब जो चीज हम हम इमन इंजन इंवैंट किया डिस्कवर मतलब जो बाइशर है हम खुद धूढ थैं ठीक है तो एक्विटेश्चर थीक एलेमेंट्स है अभी दिखेंट क्यों है आईरन प्र से अलग है कोपर के अपस में हम शक्रोग होग होगे अब गड़ी ख़ोलने जा रहे हो हो मैं कि यह तिक आंप में नंबर आप जैसे मैंने आपको काया प्रोडोंस नियूट्रोंस इलेक्टरोंस यह चीज़े डिफरेट होती जाएंगी लाइक सबसे और एक्जामपल आपके पास हैं लिथियम मेकाने लिथियम का यह बिचकाने लिचयव ने हैं लुकिली नोगार है तीच बिचक्षब 23 के पास 156 अह ठीक है दो प्रोटोन दो न्यूट्रोन और दो इलेक्ट्रोन अब लिफियम के नूकलिस के पास तीन प्रोटोन है तीन न्यूट्रोन है और तीन ही एलेक्टोन होगे ये भी सिखाऊँगा ये याद करने पड़ते हैं ठीक है सब्सक्राइश है और आपको पता लग्या कि अब ही लिफियम का लीफियम सी एकन डिफ्रेट होगा यिमिन ट्रेट के लिटियुम अगरेगा है ये अन्टर जो चीज है प्रोटोन न्यूट्रोन तो प्रोटोन ने का वेस्टियम का यह द्सक्राइब में से मुलब 118 डिफ्रेंट 3K के एटम्स है हमारे पास जो की एलिमेंट्स बनाते हैं फुर्थर मॉलीकूल्स ये सारी चीज़े बताऊंगा इस लेक्ट्र की थीम है आपको पता लगे प्रोटम न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रोन क्या है ये एटम के अंदर ले बाते हैं ठी पर्टिकुलर एलिमेंट्स का है